हेलो एवरीवन, आज के वीडियो सेशन में हम लर्न करेंगे कि MySQL command prompt के ऊपर DDL और DML command का किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। कि MySQL command prompt पे हम सबसे पहले डेटाबेस क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आप विजिबल है जो MySQL prompt, ठीक है, ये प्रॉम्प्ट होगा। इसी प्रॉम्प्ट के साथ में हमको क्वेरीज पास करनी है। तो सबसे पहला काम हमको क्या करना है, डेटाबेस को क्रिएट करना। डेटाबेस को हम क्रिएट करेंगे, ठीक है, और उस डेटाबेस का नाम क्या है, स्कूल। इस डेटाबेस को क्रिएट करना है, ठीक है। तो उसके लिए कुछ कमांड होती है, तो उस कमांड को मैं यहाँ पे टाइप करूँगा। जैसे यहाँ पे कमांड होगी क्रिएट, क्रिएट डेटाबेस, ठीक है, ये कमांड है इसकी क्रिएट डेटाबेस, और इसमें नाम पास कर देते हैं जो भी डेटाबेस क्रिएट करना है। सपोज मैंने आ, मेरे को क्रिएट करना है स्कूल, ठीक है, उसके लास्ट में टर्मिनेशन लगाना है, ठीक है, उसको इंटर कर देंगे तो एक मैसेज आ जाएगा कि जो क्वेरी है, query okay one row affected, means जो आपका डेटाबेस है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। तो अब जो डेटाबेस क्रिएट हो गया, ठीक है, तो जो डेटाबेस है उसको हमको क्या करना है, अब डिस्प्ले करना है। तो डेटाबेस को डिस्प्ले करने के लिए हम क्या करेंगे, कमांड फिर देंगे, ठीक है, तो हो गए डिस्प्ले। क्या करना है, डिस्प्ले करना है किसको, डेटाबेस को, ओके। तो डेटाबेस को डिस्प्ले करने के लिए हम कमांड देंगे, तो ये हो जाएगा, हो जाएगा शो डेटा बेसिस, है ना। शो डेटाबेसिस हम इसको देख सकते हैं। तो ये जो डेटाबेस क्रिएट किया, कौन सा डेटाबेस क्रिएट किया अभी हमने, हमने जो डेटाबेस क्रिएट किया उसका नाम है, यहाँ पर जो डेटाबेस क्रिएट किया उसका नाम है स्कूल। इस डेटाबेस को हमने क्रिएट किया, ओके। और ये जो डेटाबेस आप देख रहे हैं, demo, demo K B G, my database, MySQL test, ये ऑलरेडी पहले से क्रिएटेड डेटाबेस है, ठीक है। तो अभी हमने एक नया डेटाबेस बनाया है जिसका नाम है स्कूल। तो इसी डेटाबेस को हम क्या करेंगे, अब यूज़ करेंगे। तो अब इस डेटाबेस को हमने क्रिएट तो कर दिया है, अब डेटाबेस को हमको क्या करना है, ओपन करना है। तो ओपन करने के लिए हम कमांड देंगे, तो डेटाबेस को ओपन करना है, कौन सा डेटाबेस है, ओपन करेंगे डेटाबेस, ठीक है। डेटाबेस कौन सा है हमारा, इसका नाम है स्कूल। स्कूल डेटाबेस को ओपन करेंगे। ओके, तो इसके लिए कमांड होगा, जो कमांड पास करेंगे ये होगा यूज और डेटाबेस का नेम स्कूल जो डेटाबेस है, और उसके बाद आपको लगाना सेमीकोलन, ठीक है। सेमीकोलन जरूर लगाना है, अगर सेमीकोलन नहीं लगाओगे तो वो, आ, जो है क्वेरी वो इनकम्प्लीट होगी, ठीक है। तो जब तक आप सेमीकोलन नहीं लगाओगे तब तक उसको कंप्लीट अंडरस्टैंड नहीं करेगा कौन, आपका MySQL प्रॉम्प्ट। तो अभी हमने लगा दिया, कर दिया यूज स्कूल, ठीक है। तो जैसे इसको हम इंटर करेंगे तो ये आ गया डेटाबेस चेंज। मीन्स अभी क्या हो गया कि जो आपका डेटाबेस है जिसका नाम है स्कूल, उसको आपने ओपन कर लिया है, ठीक है। अब इस डेटाबेस के अंदर हम चेक करते हैं कि क्या कोई कंटेंट्स के अंदर ऑलरेडी है या नहीं है। अभी हमने डेटाबेस क्रिएट किया था तो उस केस में क्या होगा कि डेटाबेस एम्प्टी होगा, तो इसको हम डिस्प्ले करके देख लेते हैं इसके अंदर जो कोई पर्टिकुलर कोई रिलेशन तो नहीं है, मीन्स कोई टेबल तो नहीं है। तो हमने ले लिया शो टेबल्स, ठीक है। तो देखो ये बता रहा है एम्प्टी सेट, मीन्स इस केस, इस केस में क्या हो गया कि जो हमारा डेटाबेस है, डेटाबेस के अंदर कोई भी एग्जिस्टिंग टेबल नहीं है। तो अभी हमको क्या करना होगा कि उस डेटाबेस के अंदर टेबल को क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो अभी हम जो टेबल क्रिएट करेंगे तो इसके अंदर जो हम कमांड देते हैं, ठीक है। अगर सपोज कोई आपको टेबल को क्रिएट करना है या डेटाबेस को क्रिएट करना है तो उसके लिए कुछ कमांड होती है। तो मैं कमांड आपको बता रहा हूँ कौन कौन सी कमांड होती है। एक तो होता है क्रिएट होता है, दूसरा होता है ऑल्टर और तीसरा होता है ड्रॉप, ठीक है। तो ये जो तीनों कमांड है इसको हम बोलते हैं DDL command, DDL command होती है, ठीक है। और जब हम ये किसके ऊपर होगी, जब आपको किसी टेबल को क्रिएट करना है या किसी डेटाबेस को क्रिएट करना है तो इस इन कमांड का हम यूज करते हैं, ठीक है। अगर सपोज मान लो कि डेटाबेस या टेबल को क्रिएट करना है तो उसके लिए क्रिएट टेबल करेंगे, क्रिएट डेटाबेस करेंगे। और अगर सपोज उस डेटाबेस या फिर आपके जो टेबल है उसमें कुछ चेंजेस करना है तो हम ऑल्टर को यूज़ करेंगे। और सपोज डेटाबेस या टेबल को आपको डिलीट करना है तो इसमें हम यूज़ करेंगे ड्रॉप कमांड, ठीक है। तो अभी मैं टेबल के लिए जो कमांड है वो जो हम यूज़ करते हैं वो आपको बता रहा हूँ। फिर चलते हैं इसमें हमारा जो MySQL प्रॉम्प्ट है तो इसमें कमांड करेंगे क्रिएट टेबल्स, टेबल्स का नाम हम पास कर देते हैं। सपोज क्रिएट टेबल का नाम हमने यहाँ पे पास कर दिया स्टूडेंट, ठीक है, स्टू में कर दिया मैंने, ठीक है, क्योंकि हमारा डेटाबेस का नाम है स्कूल है। आप स्टूडेंट पूरा कर सकते हो, डेटाबेस का नेम अलग है, स्टूडेंट कर दो, ठीक है। क्रिएट टेबल कर दिया स्टूडेंट।
अब इसके अंदर पास करेंगे, क्या क्या कंटेंट पास करेंगे, हमको क्या क्या चीज़ चाहिए। तो एक तो चाहिए हमको रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर पास कर दिया, ठीक है। Then उसके साथ में पास कर दिया रोल नंबर। मैंने बोला था कि जो हम इसको डिफाइन करते हैं ना, एक तरह से ये क्या होता है, वेरिएबल टाइप ही डिफाइन होता है, एट्रीब्यूट्स डिफाइन कर रहे हैं। तो इसके अंदर हम बताएंगे कि इसका जो टाइप होगा वो क्या होगा। मैंने पास कर दिया इंटीजर, इंटीजर टाइप का, और उसको मैंने लेंथ पास कर दिया, this is the four, four character मैंने पास कर दिया, ठीक है। अब मैं इसमें सेमी कॉलन नहीं लगाता हूँ तो देखो क्या होता है, फिर मैंने इंटर कर दिया, ठीक है। तो अभी जो क्वेरी है, क्वेरी अभी इनकम्प्लीट है, इसके अंदर हम इंटर करते जाएंगे। अब आपको रोल नंबर पास कर दिया है, अब इसमें पास करते हैं S name, student name pass कर दिया। इसका जो टाइप लिया है मैंने ले लिया वेर केयर, इसमें पास कर दिया ट्वेंटी कैरेक्टर्स, कितना पास कर दिया, ट्वेंटी कैरेक्टर्स, ओके। Then उसके बाद हम एक और ले लेते हैं कोई फील्ड, इसमें ले लेते हैं क्लास, ले लेते हैं S class, okay, student class. इसको हम पास कर देते हैं, सपोज कैरेक्टर पास करते हैं, कैरेक्टर पास करते हैं, ठीक है। जनरली हम क्या करते हैं, रोमन में पास कर देते हैं या नंबर्स में पास कर देते हैं। तो I think four character is sufficient, four या थ्री कैरेक्टर में भी हो जाएगा, थ्री कैरेक्टर is sufficient, ये हमने पास कर दिया। Then उसको मैं क्लोज करूंगा ब्रैकेट को, क्योंकि जो ब्रैकेट है यहाँ पे ओपन किया है तो यहाँ इसको लास्ट में क्लोज करना है। Then यहाँ पे सेमी कॉलन लगाना है, ठीक है। तो ये सेमी कॉलन लगा दिया, फिर इसको इंटर कर देंगे। तो जैसे ही आप इंटर करोगे तो एक मैसेज आएगा, क्वेरी ओके रो अफेक्टेड, ठीक है, एक मैसेज आ गया, ओके। Then अब हमने टेबल तो क्रिएट कर दिया, अब इसका जो टेबल को क्रिएट किया है तो इसको हम देखते हैं कि इस टेबल को, को जो क्रिएट किया है तो इसमें हमने क्या क्या जो है फील्ड लिया है। तो इसके लिए कमांड होती है डिस्क्राइब, इसको हम बोलते हैं डी एस सी, यहाँ पे पास कर दिया है स्टूडेंट, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जो टेबल के अंदर जो आपने एट्रीब्यूट्स या डेटा फील्ड्स लिए उसको डिस्क्राइब कर देगा, तो इसको बोलते हैं डिस्क्राइब, ठीक है। तो डिस्क्राइब कमांड यूज किया, तो जो जो फील्ड हमने यूज के अंदर यूज किया था, ठीक है, कौन कौन सी फील्ड यूज की थी इसके अंदर, जो फील्ड हमने इसके अंदर क्रिएट किया था कौन कौन सा था, एक था रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर आ गया, then name, then उसके बाद एस क्लास। हमने उसके जो टाइप डिफाइन किया था वो था इंटीजर, ठीक है, इंटीजर जो डिफाइन किया था हमने, ये इंटीजर टाइप हमने डिफाइन कर दिया था, तो इंटीजर टाइप का हो गया। Then यहाँ पे पास किया वेयर के ट्वेंटी, तो ये वेयर के ट्वेंटी हो गया। Then यहाँ पे पास कर दिया कैरेक्टर, ठीक है, थ्री कैरेक्टर, और बाकी इसने ऑटोमेटिक लिया। देखो हमने नल स्पेसिफाई नहीं किया तो यस यस पास कर दिया, कि ये भी कोई कंस्टेंट नहीं पास किया, बाय डिफॉल्ट इसने नल ले लिया। एक्स्ट्रा कोई अगर हम कुछ पास करते हैं तो वो उसके अंदर ऐड हो जाता है। तो मीन्स अभी जो हमारा जो कमांड है इसमें हमने क्या कर दिया है, इसमें क्रिएट कर दिया। टेब, जो टेबल है उसको हमने क्रिएट कर दिया। ठीक है, तो अब दूसरी कमांड कौन सी थी हमारी, ऑल्टर थी। मीन्स मान लो कि ऑल्टर हमको करना है, ऑल्टर ये क्या मैंने आपको बताया था इसमें कि अगर सपोज आपको टेबल के अंदर कुछ चेंज करना है, टेबल मीन्स मीन्स की जो फील्ड है इसके अंदर फील्ड के अंदर चेंज करना है, ठीक है, तो, आ, तो, तो उसके लिए हम कौन सी कमांड यूज करते हैं, ऑल्टर। ठीक है, अब ऑल्टर के अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं, एक तो हम लोग सपोज कोई डेटा जो इसकी फील्ड है उसको ऐड कर सकते हैं, दूसरा उसके अंदर जो फील्ड है उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, और तीसरा उसको कर सकते हैं जो फील्ड है उसको हम क्या कर सकते हैं, उसमें से डिलीट कर सकते हैं। तो ये तीन ऑपरेशन हम किसके थ्रू करेंगे, ऑल्टर टेबल के थ्रू करेंगे। ठीक है, तो हम इसको करके देखते हैं जो इसके अंदर हम पास करते हैं। तो कमांड पास कर दिया मैंने ऑल्टर, ऑल्टर टेबल का नेम क्या है, ऑल्टर टेबल, टेबल का नाम था स्टूडेंट, स्टूडेंट लिया। अब इसमें मान लो कि मेरे को एक कॉलम बाद में याद आया कि मेरे को इसके अंदर ऐड करना था, रोल नंबर हो गया, नेम हो गया, क्लास हो गया। ठीक है, मेरे को इसमें इंटर करना था, सपोज इसमें बाद में याद आ गया कि इसके अंदर इंटर करना है मेरे को ईमेल, क्या इंटर करना है, ईमेल इंटर करना है। ठीक है, तो इसके अंदर हम क्या इंटर करेंगे, ईमेल। ठीक है, और ईमेल पास करेंगे कि इसके जो कैरेक्टर है, I think twenty character sufficient है, हम ट्वेंटी कैरेक्टर पास कर सकते हैं पूरा पूरा ईमेल। तो अब इसके अंदर ईमेल पास करते हैं, तो यहाँ पे पास कर दिया मैंने एड ईमेल, ईमेल पास कर दिया, इसकी जो लेंथ स्पेसिफाई कर दी, ये कितनी कैरेक्टर की हो गई, ट्वेंटी कैरेक्टर्स की। ठीक है, ट्वेंटी कैरेक्टर स्पेसिफाई कर दिया, then इसके लास्ट में सेमी कॉलन लगा दिया। ठीक है, इंटर कर देते हैं। ठीक है, मैसेज आ गया, query okay, zero row affected, record this duplicate, कोई भी वार्निंग जीरो जीरो सब कुछ है। ठीक है, तो अब वापस हम इस कमांड को यूज करते हैं। ठीक है, तो इसी को हम यूज करेंगे कौन सा, डिस्क्राइब कमांड से। ठीक है, तो डिस्क्राइब कमांड को यहाँ पे पास कर देता हूँ मैं, suppose this is the describe command. Okay, ये पास कर दिया स्टूडेंट के लिए, then इंटर कर देते हैं। ठीक है, तो ये जो फील्ड हमने इसमें ऐड किया था, कौन सी फील्ड ऐड की है, इसके अंदर जो ऐड किया था हमने कौन सा, ईमेल, ईमेल जो है ये क्या हो गया, इसके अंदर ऐड हो गया। ठीक है, किसका यूज किया था हमने, ऑल्टर कमांड का, और उसमें हमने पास कर दिया था alter table add email, email को हमने इसमें ऐड किया, उसमें कैरेक्टर पास कर दिया ट्वेंटी कैरेक्टर्स। ठीक है, तो ये अब फील्ड क्या हो गई, इसकी चेंज हो गई।
अब बाद में याद आया कि मेरे को इसके अंदर जो कैरेक्टर पास करना था कि कोई ऐसा ईमेल आईडी जो आईडी आ गया जो उसका जो लेंथ है वो ट्वेंटी कैरेक्टर से ज़्यादा है, ठीक है, तो उसको हमको मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो टेबल का ईमेल को हमको मॉडिफाई करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मॉडिफाई यूज़ करने के लिए अब ईमेल को मॉडिफाई करना है, तो मॉडिफाई करने के लिए हम इसके अंदर कमांड देंगे ऑल्टर, यहाँ पे हो जाएगा ऑल्टर टेबल, टेबल का नेम पास कर देंगे। टेबल का नेम क्या था, स्टूडेंट, स्टूडेंट पास कर दिया, कर दिया मॉडिफाई, मॉडिफाई, ठीक है। अब फील्ड का नाम क्या है इसके अंदर, ईमेल, इसकी लेंथ को हमको चेंज करना है, ट्वेंटी कैरेक्टर्स था तो ट्वेंटी कैरेक्टर्स से मैं इसको कन्वर्ट करूंगा थर्टी कैरेक्टर्स में, तो यहाँ पे पास कर दिया, फिर सेमी कॉलन लगा दिया लास्ट में, इंटर कर दो, ठीक है, मॉडिफाई हो गया। फिर इसको हम चेक करते हैं, तो चेक करेंगे डिस्क्राइब कमांड से, then this. अब देखो जो इसका लेंथ है वो लेंथ चेंज हो गया है, चेंज हो गया लेंथ। पहले जो लेंथ था वो कितना था, पहले जो हमने लेंथ पास किया था, ये जो है पुराना जो ईमेल का लेंथ था वो कितना था, ट्वेंटी कैरेक्टर्स, ठीक है, ट्वेंटी कैरेक्टर्स था। और अभी जो रिसेंटली हमने चेंज किया तो अभी कितना हो गया, थर्टी कैरेक्टर्स। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जो इसकी डेटा फील्ड्स है या जो एट्रीब्यूट्स है उसको भी हम क्या कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। तो अभी हम कौन सी कमांड यूज करें, DDL. कौन सी कमांड ये, DDL. DDL का फुल फॉर्म होता है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, ठीक है। तो उसके साथ हमने क्या यूज किया था, ऑल्टर के साथ में ऑल्टर कमांड यूज की थी, ऑल्टर कमांड के साथ में हमने पास कर दिया था मॉडिफाई, ठीक है। अब आता है मान लो कि सपोज कि मैंने कोई ऐसी जो इसके अंदर है कोई फील्ड ऐड कर दी जिसकी मेरे को कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी, ठीक है, तो हम एक नई फील्ड इसमें ऐड करें या फिर एक काम करते हैं, इस ईमेल को ही हम क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ड्रॉप कमांड यूज करनी पड़ेगी। तो उसको करके देखते हैं। यहाँ पे गए, पास कर दिया ऑल्टर, और इसके अंदर गए ऑल्टर टेबल, इसमें पास कर दिया टेबल का नाम क्या है, स्टूडेंट। Then यहाँ पे पास कर दिया ड्रॉप, ड्रॉप उसके कॉलम का नेम पास करेंगे, किसको डिलीट करना है, ईमेल को। मेरे को रिक्वायरमेंट नहीं है तो मैंने उसको पास कर दिया कि ईमेल को ये क्या कर दे, डिलीट कर दे, ठीक है। तो ये आ गया message, query okay, row affected, record zero, duplicate zero, warning zero, ठीक है। तो अब इसको हम चेक करके देखते हैं डिस्क्राइब कमांड से, ठीक है। तो इसको डिस्क्राइब करते हैं, तो ये जो फ़ील्ड हमने ऐड किया था इसके अंदर, जो फ़ील्ड ऐड की थी, ठीक है, कौन सी फ़ील्ड ऐड हुई थी इसके अंदर, जो ऐड हमने किया था, this is the email ID. ये जो ईमेल दिख रहा है ना, इस ईमेल को, ठीक है, ये इसके अंदर था। और जब हमने इस कमांड को चला दिया है ना, इस, इस जब इस कमांड को हमने क्या कर दिया, ड्रॉप ईमेल आईडी, तो जैसे ही आपने ड्रॉप ईमेल आईडी किया तो ये क्या हो गया कि ये जो फ़ील्ड थी है ना, चार फील्ड थी, तो उसमें से एक फील्ड ईमेल आईडी इसमें से डिलीट हो गई। तो इस तरह से हम क्या करते हैं कि जो ऑल्टर टेबल है ना, जो टेबल है, टेबल के साथ हम क्या करते हैं कि जो पर्टिकुलर हमने जो डिफाइन किया हुआ है, ठीक है, जैसे जो भी हम फील्ड डिफाइन करते हैं उसको क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं, ठीक है। मतलब कौन सा पर्टिकुलर जो डेटा फील्ड या एट्रीब्यूट्स है उसको हम डिलीट करते हैं। फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास ड्रॉप टेबल। तो ड्रॉप टेबल करने से पहले मैं एक फील्ड और क्रिएट कर लेते हैं, कोई एक और हम इसमें यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं एक टेबल और इसमें ले लेता हूँ, क्रिएट करता हूँ, जिसका नाम करते हैं हम क्रिएट, क्रिएट टेबल। टेबल का नाम पास कर दिया सपोज, ठीक है, टेबल का नाम पास कर दिया मैंने फी, ओके, और इसमें पास कर दिया मैंने सपोज रोल नंबर, इसको मैंने पास कर दिया इंटीजर, फोर कैरेक्टर का पास किया, ठीक है। इसको आप चाहो तो एक लाइन में भी कर सकते हो, और पास कर दी फी, फी को मैं पास कर देता हूँ फ्लोट के अंदर, फ्लोट को अंदर पास कर दिया। सपोज ये टोटल होगा, जो फी जमा होती है आपकी फोर डिजिट के अंदर होती है, फाइव डिजिट के अंदर होती है, तो मैंने ले लिया टोटल सेवन डिजिट का होगा, और उसके बाद डेसिमल के बाद जो वैल्यूज होगी वो टू डिजिट की होगी। तो ये मैंने फ्लोट पास कर दिया। देन इसको देखते हैं, ओके, ये क्रिएट हो गया। इसको भी चेक कर लेते हैं ये क्रिएट है या नहीं है। तो अब इसको हम चेक करेंगे, तो डिस्क्राइब करके हम इसको चेक कर लेते हैं फीस को, ठीक है। तो ये ऑल है। अब इसको जो टेबल है, हम हमारे डेटाबेस के अंदर जाते हैं, शो टेबल्स करके चेक करेंगे कि हमारे जो डेटाबेस है उसमें कितनी टेबल्स है, ठीक है। तो जब चेक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास कितनी टेबल है। यहाँ पे ये दो टेबल हो गई, तो पहली जो हमने क्रिएट की थी नंबर वन, ये हो गई स्टूडेंट, और नंबर टू कौन सी हो गई, फीस, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है कि जो फीस है, मान लो कि अभी यूज़ नहीं है या इसको हम चाहते हैं कि गलती से हमने क्रिएट कर दिया, तो अब हम क्या करना चाह रहे हैं, इसको यहाँ से डिलीट करना चाह रहे हैं, किसको, इस फीस को, फी टेबल को हाँ, यहाँ से डिलीट करना है। तो फिर इसके लिए हम कमांड देंगे, इसके लिए कमांड होगी ड्रॉप, ड्रॉप, और ड्रॉप के साथ हम पास कर देंगे फी, then semi colon. तो ये इसको क्या कर देगा, जैसे आप एग्जीक्यूट करोगे, ठीक है, एरर दे दिया, क्यों एरर दे दिया इसने, ओके ड्रॉप टेबल करना था I think, drop table, इसका नाम है फी, ठीक है। तो हम ड्रॉप टेबल फी करेंगे तो ये जो डेटा हमने इसमें मतलब जो क्रिएट किया था, मतलब जो फीस टेबल क्रिएट की थी, वो इसमें से क्या हो गई, डिलीट हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एक तो फीस था हमारा फीस और दूसरा स्टूडेंट, ठीक है। ये कमांड हमने गलती से इंटर कर दी, गलत इंटर करोगे तो आपको ये मैसेज मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन जब हमने किया ड्रॉप टेबल फी, ठीक है, this is right command, ठीक है, तो इसने क्रिएट कर दिया। तो अब इसको जब क्रिएट कर दिया तो अब इसको चेक करते हैं कि ये एग्जिस्टिंग है या नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, आ, जो है शो टेबल्स कर देते हैं, ठीक है। तो जो शो टेबल्स किया तो अभी ये एक ही टेबल को दिखा रहा है, मीन्स यहाँ से जो है जो फीस टेबल है वो क्या हो गई, डिलीट हो गई, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं कि जो DDL Command है, अभी मैंने जो आपको कमांड बताई कौन सी कमांड थी, DDL. DDL में आपको मैंने बता दिया कौन कौन सी, एक तो हो गया क्रिएट और दूसरा हो गया इसमें आ, दूसरी थी ऑल्टर, ऑल्टर के साथ में मैंने बताया आपको एड, then modify और तीसरा था हमारा ड्रॉप। और साथ में मैंने बताया कि टेबल के जो कॉलम है इसको डिलीट करना है तो उसके लिए कौन सी कमांड है, ड्रॉप, ठीक है। तो ये जो मेन कमांड है ये this is a DDL command. अब इसके बाद DDL के बाद हम किसको देखेंगे, DML Command को देखेंगे। अब स्टार्ट करते हैं हम DML Command. इसका जो फुल फॉर्म होता है, इसका मीन होता है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। मीन्स जो टेबल के अंदर जो डेटा को मैनिपुलेट करते हो, जैसे आपको डेटा को टेबल के अंदर इंटर करना या उसको डिलीट करना या मॉडिफाई करना, तो ये काम कौन करता है, है DML Command. तो हम इसको जो क्लासिफिकेशन करते हैं तो ये भी जो होता है कैटेगराइज कर देते हैं। जो कमांड होती है, एक तो होती है इंसर्ट, इंसर्ट हो गई, दूसरी हो गई इसके अंदर अपडेट और तीसरी हो गई इसके अंदर डिलीट, ठीक है। और चौथा हम उसको मान लेते हैं, ये एक्चुअली टीसीएल कमांड होती है, लेकिन हम इसको मान लेते हैं सिलेक्ट, ठीक है। तो ये चार कमांड हम इसके अंदर यूज करते हैं, किसके अंदर, DML के अंदर। मीन्स जो टेबल के अंदर है ना, जैसे जो टेबल के अंदर, जैसे आपने किया क्या, अभी हमने टेबल बनाया, ये एक टेबल है, ठीक है? टेबल के अंदर अभी जो आ, मैंने आपको DDL Command बताई थी, ठीक है? तो DDL Command जैसे यहाँ पे मैंने बताया सीरियल नंबर, ये हो गया डेटा फ़ील्ड, नेम हो गया, देन उसके बाद क्लास हो गया, ठीक है? देन उसके साथ हमने पास कर दिया कोई ईमेल पास कर दिया, ठीक है? तो जो DDL Command थी वो किसके ऊपर अप्लाई हो रही थी? ये जो कमांड अप्लाई हो रही थी वो इस डेटा फ़ील्ड के ऊपर अप्लाई हो रही थी। और अब जो हम यूज़ करेंगे DML Command, ये जो DML Command है ये किस पे अप्लाई हो जाएगी? ये पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स के ऊपर हो जाएगी, ठीक है? किसके ऊपर? जैसे ये इंडिविजुअल जो हम रोज ले रहे हैं तो उसके ऊपर एप्लीकेबल होगी, ठीक है? तो ये इसको आपको ध्यान रखना है, ये आपने किसके ऊपर किया था? डेटा फील्ड्स के ऊपर, ठीक है? और ये जो कमांड होगी DML Command, DML Command होगी हमारा रिकॉर्ड्स के ऊपर, ठीक है? रिकॉर्ड्स के लिए हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है? ये मेन डिफरेंस है DDL और डीएमएल में। मतलब DDL किसके लिए आप कर रहे हो? जो डेटा फील्ड्स जो एट्रीब्यूट्स हैं इसके लिए हम DDL Command यूज़ कर रहे हैं। और जो DML Command है वो किसके लिए हो रही है? जो रिकॉर्ड आप इंसर्ट कर रहे हो, जो इंडिविजुअल रिकॉर्ड्स पर्टिकुलर टेबल के अंदर होगी, या हम जो DDL Command को बोलें कि ये टेबल के लिए हो गया, डेटाबेस के लिए हो गया, टेबल को क्रिएट करना, ठीक है, टी मीन्स टेबल को या रिलेशन या डेटाबेस को क्रिएट करने के लिए हम DDL Command का यूज़ करें। और डीएमएल क्या कर रहा है, जो पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स है उसको इंटर करने के लिए, डिलीट करने के लिए, मॉडिफाई करने के लिए हम DML Command का यूज़ कर रहे हैं। तो अब इसको हम करके देखते हैं कि हमने कौन कौन इसके अंदर किस तरह से जो डेटा है उसको हम इंटर करते हैं। तो सबसे पहले आ, हम टेबल शो कर लेते हैं कि हमारे पास अभी कौन सी टेबल अवेलेबल है, ठीक है। तो इसके लिए हम कमांड करते हैं, दिया है हम पे शो टेबल्स, ठीक है। तो टेबल अभी ऑलरेडी एक ही टेबल है, स्टूडेंट टेबल है। अब इस स्टूडेंट टेबल को हम डिस्क्राइब करते हैं कि इसके अंदर कौन कौन सी फील्ड है। डिस्क्राइब कर लिया। अभी इसके अंदर कोई भी ये हमने जो है रोल नंबर हो गया, नेम हो गया और इस क्लास हो गया। अब इसके अंदर हमको डेटा को इंटर करना है। तो इंटर करने के लिए हम कमांड यूज़ करेंगे। इसमें होता है insert into, insert into table का नेम क्या है, स्टूडेंट, स्टूडेंट पास कर दिया। देन यहाँ पे पास करेंगे वैल्यूज़, क्योंकि हमको इंटर क्या करना है, वैल्यूज़ जो है एक तरह का रिकॉर्ड इंसर्ट करना है, इसको पास करेंगे। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या पास किया है, this is the roll number. Roll number किस टाइप का, इंटीजर टाइप का। तो यहाँ पे रोल नंबर पास कर दिया मैंने, सपोज पास कर दिया twelve zero one, okay. Then उसके बाद सीक्वेंशियली देखो यहाँ पे क्या पास किया है, नेम। तो नेम पास कर देता हूँ मैंने, सपोज नेम पास कर दिया यहाँ पे, एक नेम पास कर दिया दीपक, Then उसके बाद क्लास पास करनी है, कितने कैरेक्टर पास किए हैं, सपोज थ्री कैरेक्टर है तो मैं रोम उसको रोमन नंबर में पास कर रहा हूँ, ठीक है। तो थ्री कैरेक्टर पास कर दिए, देन उसको क्लोज कर दिया, ठीक है। क्लोज करने के बाद इंटर करेंगे। ओके, देखो मैसेज आ गया कि वन रो अफेक्टेड, ठीक है। तो अभी मैंने इसमें क्या क्या इंसर्ट किया, किसके थ्रू, जो रिकॉर्ड्स मतलब जो वैल्यूज थी वो उसको टेबल के अंदर इंसर्ट किया। अब इसको चेक करते हैं, तो चेक करने के लिए हम कमांड यूज करते हैं सिलेक्ट। कौन सी कमांड है, सिलेक्ट। इसमें पास कर देते हैं, मैं एक यहाँ पे स्टिक लगा देता हूँ, स्टिक फ्रॉम, ठीक, टेबल का नाम क्या हो गया, स्टूडेंट। मीन्स सारे के सारे जो डेटा फील्ड्स है उसको रिकॉर्ड को फैच करना है या एक्सेस करना है। तो इसको डिस्प्ले करके देखते हैं। ओके, तो अभी यहाँ पे मैंने पास किया था कितना, एक रिकॉर्ड पास किया था, रोल नंबर में रोल नंबर आ गया, नेम के अंदर जो नेम पास किया था वो आ गया, इस क्लास के अंदर इस क्लास भी आ गया। ये भी मैंने स्टिक पास किया था, ठीक है, स्टिक पास किया था। अब मैं सिंगल पास कर देता हूँ, सपोज कोई फील्ड ही में पास कर देता हूँ, जैसे इसके अंदर पास कर दिया, ये स्टिक लिया हुआ है या स्टार पास किया, इसकी जगह मैं सपोज पास करता हूँ, मेरे को यूज़ करना है only roll number, roll number pass कर दिया, देन इसके साथ में मेरे को लेना है एस नेम, ठीक है, दो ही डेटा फील्ड को मेरे को डिस्प्ले करना है, ठीक है। तो इसको इंटर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो फील्ड है, ये जो फील्ड डिफाइन हुई है, यहाँ पे टोटल फील्ड कितनी डिफाइन हुई है, ये थ्री, क्योंकि टेबल के अंदर कितनी फील्ड थी, थ्री फील्ड थी, तो इसने पूरा पूरा डिस्प्ले कर दिया है। कब, जब आपने इसके अंदर क्या लगा, स्टार लगाया, स्टिक यूज़ किया। और जब यहाँ पे हमने स्पेसिफाई किया रोल नंबर और नेम, तो यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया दो डेटा फील्ड या दो एट्रीब्यूट्स पास किए, तो उस, उसने क्या किया कि जो कमा है डिस्प्ले कर दिया, ओनली दो फील्ड का डेटा जो डिस्प्ले कर दिया। और इसमें हमने रिकॉर्ड इंसर्ट किया था, एक ही रिकॉर्ड इंसर्ट किया था, तो ये डिस्प्ले हो गया। अब इसके बाद हम इसमें मल्टीपल रिकॉर्ड्स को इंसर्ट इंसर्ट करेंगे, तो उसको रिकॉर्ड को इंसर्ट करने के लिए हम कमांड यूज़ करेंगे, अगेन इंसर्ट, इंसर्ट करना है, तो यहाँ पे पास कर देते हैं। सपोज इंसर्ट करना है तो मैं इंसर्ट कमांड पास कर देता हूँ, ठीक है। ये इंसर्ट इनटू then student, इसकी वैल्यू पास कर देते हैं, वैल्यू मैं चेंज कर देता हूँ, सपोज कोई दूसरा नेम ले लेते हैं, सेकंड नेम यहाँ से डिलीट किया, अब यहाँ पे मैंने पास कर दिया, सपोज यहाँ पे पास कर दिया प्रिया, ठीक है, ये भी ट्वेल्थ क्लास में है, इसको इंटर कर देते हैं। ठीक है, फिर मैसेज आ गया वन रो अफेक्टेड। इसको चेक करके देखते हैं कि ये जो है इसके अंदर इंटर हुआ कि नहीं। तो मैंने फिर कमांड पास कर दी select star from student, okay, तो इंटर कर दिया। तो ये दो रिकॉर्ड मतलब सेकंड रिकॉर्ड भी इसके अंदर इंटर हो गया। ठीक है, अब याद आया कि मैंने जो प्रिया का रिकॉर्ड इसमें इंसर्ट किया था, ठीक है, तो प्रिया का जो रिकॉर्ड इंसर्ट किया, ठीक है, तो मैंने गलती से क्या कर दिया कि इसको मैंने ट्वेल्थ क्लास पास कर दिया, जबकि वो किसमें थी, इलेवेंथ क्लास के अंदर। ठीक है, तो मेरे को इसको चेंज करना है किसमें, इलेवेंथ के अंदर चेंज करना है। ओके, और किसको चेंज करना है, ओनली प्रिया को चेंज करना है। ठीक है, जिसका रोल नंबर क्या है, ट्वेल्व ज़ीरो टू। तो अब इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो मॉडिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें कमांड यूज़ करेंगे जिसका नाम है अपडेट। कौन सी कमांड है ये, अपडेट। ठीक है, हमने जो इंसर्ट किया था उसके लिए इंसर्ट कमांड मीन्स डेटा को इंसर्ट करना था तो इंसर्ट कमांड यूज़ किया। अब हम करेंगे अपडेट। ठीक है, तो अब इसको अपडेट कैसे करते हैं इसको देखते हैं। तो यहाँ पे पास करेंगे अपडेट, अपडेट क्या कर सकते हैं, अपडेट। ठीक है, टेबल का नाम क्या था, अपडेट स्टूडेंट। Then यहाँ पे क्वेरी पास कर देंगे। ठीक है, इसके अंदर पास करेंगे सेट। क्या सेट करना है हमको, इसके अंदर पास करना है जो इसमें जो फील्ड का नेम है, फील्ड का नेम क्या था यहाँ पे, एस क्लास। एस क्लास जो पास किया उसको सेट करना है एस क्लास। ठीक है, इसको पास करना है, क्या है पास करना है इसमें, इसमें पास करना है इलेवेंथ। ओके, तो इसमें पास कर देते हैं हम इलेवेंथ। ओके, फिर इसके अंदर एक कंडीशन पास करेंगे कि हमको क्या करना है कि जो प्रिया है, प्रिया जिसका रोल नंबर ट्वेल्व ज़ीरो टू है या जिसका नेम प्रिया, एस नेम प्रिया, उसी का रिकॉर्ड हम चेंज करें। अदरवाइज वो क्या करेगा, सबका रिकॉर्ड चेंज कर देगा। तो यहाँ पे हम कंडीशन दे देते हैं वेयर, वेयर यहाँ पे पास कर देते हैं सपोज रोल नंबर, रोल नंबर है किसका, जिसका रोल नंबर है ट्वेल्व ज़ीरो टू। ठीक है, इसी का रिकॉर्ड चेंज करना है तो देख लेते हैं। ओके, वन रो अफेक्टेड। ठीक है, मीन्स कि ये जो है इसको चेंज कर दिया। तो अब इसको चेक करते हैं, वही कमांड हमारी कौन सी कमांड है, select student, select star from student है ना, इंटर कर देते हैं। तो ये जो रिकॉर्ड है वो चेंज हो गया।
ठीक है, तो इस तरह से हम क्या करेंगे, जो रिकॉर्ड है उसको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा अपडेट वाला पोर्शन हो गया। अब हमको क्या यूज़ करना है कि सपोज मेरे को कोई रिकॉर्ड इसमें से डिलीट करना है, जैसे जो दीपक का डेटा हमने इंटर किया था ट्वेल्व जीरो वन, वो गलती से इंटर हो गया या फिर मान लो कि ये टीसी हो गया, तो इसको रिकॉर्ड से हम आपको यहाँ से डिलीट करना है। तो उसके लिए हम कमांड यूज़ करेंगे। कौन सी कमांड यूज़ होगी, इसके लिए कमांड होगी आपकी डिलीट। ठीक है, डिलीट कमांड यूज़ करेंगे, जिससे हम क्या करेंगे कि जो रिकॉर्ड है उसको यहाँ से डिलीट कर देंगे। ओके, तो मैं फिर कमांड पास करता हूँ डिलीट के लिए, यहाँ पास कर दिया डिलीट फ्रॉम टेबल का नेम, टेबल का नेम क्या है, स्टूडेंट। ठीक है, स्टूडेंट है। अब किसका रिकॉर्ड आपको डिलीट करना है, दीपक का रिकॉर्ड इसमें से डिलीट करना है, तो यहाँ पे पास कर देंगे वेयर। ठीक है, यहाँ पे नाम पास कर दोगे आप। अभी मैंने पहले पिछले वाले में रोल नंबर से किया था, अब यहाँ पे एस नेम पास कर देते हैं। एस नेम पास कर दिया यहाँ पे। सपोज कंडीशन हमारी हो गई, किसका रिकॉर्ड आपको डिलीट करना है, दीपक का। ठीक है, दीपक का हम रिकॉर्ड पास कर देंगे। ठीक है, करके देखते हैं। ओके, वन रो अफेक्टेड, तो वापस चेक करते हैं। ठीक है, इसमें जो है रिकॉर्ड है सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, तो डिस्प्ले करेंगे। तो अभी क्या हो गया कि जो ये रिकॉर्ड था किसका, दीपक का। ठीक है, जो दीपक हमने लिया था, ठीक है ना, इस वाले को जिसको हमने गलत गलती से इंटर किया था, ये वाला रिकॉर्ड। ठीक है, तो ये क्या हो गया, यहाँ से डिलीट हो गया। ठीक है, डिलीट कर दिया इसको हमने। ओके, तो अभी यहाँ पे क्या हो गया, सिंगल रिकॉर्ड बचा किसका, प्रिया का। ठीक है, तो इस तरह से हम क्या करते हैं, डिलीशन ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। ठीक है, एक हमने सिलेक्ट ऑपरेशन किया था, इसका पर्पस होता है कि जो टेबल के अंदर जो भी कंटेंट है उसको डिस्प्ले करने के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये सारी की सारी प्रोसेसिंग होती है। ठीक है, तो कौन कौन सी कमांड देख ली हमने, DDL Command देख ली, DDL के अंदर क्रिएट हो गया, ऑल्टर हो गया, देन ड्रॉप हो गया, और डीएमएल लिया, डीएमएल के अंदर कौन कौन सी कमांड हो गई, एक तो सिलेक्ट हो गई, इंसर्ट हो गई, अपडेट हो गई और डिलीट हो गई।